जय हिंद दोस्तों, चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। यहाँ पर देखिए ए की जो वैल्यू है वो वन दी हुई है, सी की वैल्यू थ्री दी हुई है, डी की वैल्यू फोर दी हुई है, जी की वैल्यू सेवन है, एच की वैल्यू एट है, आई की वैल्यू नाइन है। तो ये मेरे पास में ट्वेंटी वन है और ये ट्वेंटी टू है, ये ट्वेंटी थ्री, ये ट्वेंटी फोर और ये ट्वेंटी, ये ट्वेंटी फाइव। इसके अंदर में लेटर कितने हैं? पाँच, ये कितने एक और इसमें कितने दो, इसमें कितने तीन। तो नेक्स्ट वाले में जो क्वेश्चन मार्क है वहाँ पर जो लेटर आने हैं वो कितने आने हैं आपके फोर। तो देखिए इसके बीच में जो छोड़ा उसने बी को स्कीप किया है आपका बी, इसके बाद में क्या है आपका फाइव और सिक्स को स्कीप किया है, यानी कि ई और एफ को स्कीप किया है आपका। तो इसका मतलब है यहाँ पे नाइन, नाइन मतलब नाइन के बाद क्या आएगा आपका, यानी टेन को स्कीप करेगा, इलेवन को स्कीप करेगा और ट्वेल्व को स्कीप करेगा यहाँ पर। यानी टेन का मतलब क्या होगा, जे के और एल, के एल को स्कीप करेगा, तो यानी कि इसका मतलब मेरे को क्या मिलेगा, एम एन ओ और पी मिलेगा। इसमें तीन लेटर तो इसमें चार मिलेगा, ठीक है। ये कितना हो सिक्सटीन, यानी कि इसमें जो वैल्यू आएगी मेरी वो एम एन ओ पी, यानी कि ऑप्शन सी ही आएगी करेक्ट। एक बार फिर भी चेक कर लेते हैं। अभी देखिए सिक्सटीन है, सिक्सटीन में मैंने क्या किया, अब इसमें फोर स्कीप करेगा आपका, तो कितना हो जाएगा आपका ट्वेंटी, यानी कि इसके बाद जो वैल्यू मिलनी चाहिए वो twenty one, twenty two, twenty three, twenty four और ट्वेंटी फाइव, ये मुझे मिलने चाहिए, क्योंकि पहले में एक लीटर है, दूसरे में दो लीटर है, तीसरे में तीन लीटर है, चौथे में चार है, तो नेक्स्ट वाले में पाँच है। तो ये मेरे पास क्या होगा, UVWXY और वाई, ये है ऑप्शन में। यानी कि इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा। I hope आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।